Hello, great morning to all. First of all, I welcome to all in English speaking journey. अंग्रेजी बोलना सीखिए कि इस यात्रा में आप सभी का स्वागत करता हूँ। और जैसे कि आप जानते हो, Foundation batch की Class - 3 आज हम पढ़ने जा रहे हैं। ये क्लास आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है और इससे पहले भी हम Foundation batch की दो क्लासेस आपको दे चुके हैं और I hope आपने वो देख ली होंगी। अगर आपने नहीं देखी है तो आप उन्हें भी देख लीजिएगा, आपको और ज़्यादा एक बिल्कुल शुरुआत से सब कुछ को समझने में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। और एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन कि Ejoty Education की सभी क्लासेस सब यूट्यूब पर होंगी और इसके लिए आपको कोई भी पे नहीं करना है, ये सभी के लिए बिल्कुल फ्री है। क्लास शुरू करने से पहले एक छोटा सा इंट्रो मेरे बारे में। Name Deepanshu verma, locality Meerut, subject जो है कॉम्पिटिटिव मैथ एंड English और एक्सपीरियंस टीचिंग में जो मेरा अनुभव सात साल का रहा है और भारत के तीन राज्यों में अभी तक पढ़ा चुका हूँ, उत्तर प्रदेश और उत्तर प्रदेश, गुजरात और राजस्थान। ये हमारा वीक फर्स्ट का सिलेबस है और जैसे कि आप जानते हो Foundation batch हम चार सप्ताह में पूरा करने वाले हैं और किसी कारणवश मैं सप्ताह एक की अपनी सारी क्लासेस नहीं डाल पाया हूँ, लेकिन आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, आप मुझ पर भरोसा कीजिए और आपके इस विश्वास को मैं बहुत ज़्यादा बढ़ाकर वापस करूँगा। और ये क्लासेस जो मुझे डिले हुआ है ये मैं आपको इसी महीने में संडे करा दूँगा या कभी भी करा के आपकी जो चौबीस क्लासेस Foundation batch की हैं वो आपको इसी माह मिल जाएंगी। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। और ये थोड़ा सा क्या है हमारा सिलेबस है कि Tense अब हम पढ़ रहे हैं, कॉन्टिन्यूस Tense मैंने आपको कल पढ़ाए थे, इससे पहली क्लास में पढ़ाए थे छः, और काइंड ऑफ सेंटेंस मैं इसके बारे में आप सबको बता चुका हूँ, फिर भी अगर किसी को जानना है तो वो दोबारा वीडियो को देख सकता है। और बेसिक ऑफ English,
आज हम बेसिक्स ऑफ English की भी बात करेंगे कि क्या वो English की ऐसी फ्रेज, वाक्य, उपवाक्य या कथन, मुहावरे, लोकोक्ति, क्या वो चीज़ें हैं जो हमारी भाषा को बहुत ही ज़्यादा आकर्षक, बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेसिव, बहुत ही ज़्यादा शानदार और बहुत ही ज़्यादा एक अच्छे रूप से प्रदर्शित करने में हमारी मदद करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। एक छोटा सा रिवीजन हम कर लेते हैं कि मैंने आपसे बताया था बी प्लस एडजेक्टिव, बी के साथ कोई भी एडजेक्टिव लगाने से आप किसी के बोल सकते हो कि अच्छे बनो, बुरे बनो, आप बनो रहो, अच्छे रहो, बुरे रहो, दयालु बनो, है ना, अमीर बनो, गरीब बनो, बहादुर बनो, बुरे बनो, साहसी बनो। इसके लिए आपको क्या करना है, बनो और रहो के लिए आपको बी का यूज़ करना है ओनली। और एडजेक्टिव, एडजेक्टिव का मतलब होता है विशेषता, बी प्लस विशेषता, बी का मतलब है बनो या रहो। मैंने आपसे पहले ही बताया था कि सेंस बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। English में शब्द जो हैं थोड़े से कम हैं, शब्दों का अभाव है, तो जो है हम अपनी सेंस के हिसाब से उसे उसकी हिंदी बना लेते हैं। अब देखिए काफ़ी जगह मैं आपको उस दिन भी बताया था, लेकिन आज तो थोड़ा सा रिवीजन है। अगर आपने ये इस स्लाइड में अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो आप पुरानी क्लास देख लीजिएगा, उसमें आपको ये सब बहुत डिटेल में मिल जाएगा कि किस तरह से इसका यूज़ करना है। फिर भी एक मोटे तौर पे मैं आपसे बता देता हूँ बी प्लस एडजेक्टिव। और मैंने आपसे बताया था कि एक लड़की ने बोला बी बॉयफ्रेंड, तो मैंने उससे बात की कि भैया आपने ऐसा क्यों बोला बी प्लस बॉयफ्रेंड? तो उसने मुझसे कहा कि सर मेरे लिए बॉयफ्रेंड होना भी एक विशेषता है। तो उसकी बात अपनी जगह सही है। मैंने आपसे बताया था कि कोई भी गलत नहीं होता, हर किसी का अपना एक अलग सत्य होता है। उसने कहा कि सर बॉयफ्रेंड होना भी मेरे लिए एक उपलब्धि है, एक विशेषता है, बी बॉयफ्रेंड। इसीलिए उसने दूसरे लड़के को कहा बी बॉयफ्रेंड, बॉयफ्रेंड बनो, यानी कि उसके लिए बॉयफ्रेंड एक विशेषता है। तो आपको एक चीज़ समझना है, बी के बाद कोई भी एक विशेषता आएगी, एक एडजेक्टिव आएगा, एडजेक्टिव को ही विशेषता कहते हैं। ये पार्ट ऑफ स्पीच में हम इसकी बात कर चुके हैं और आगे भी हम पार्ट ऑफ पार्ट ऑफ स्पीच को थोड़ा डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, आप चिंता मत कीजिए, सिर्फ ध्यान दीजिए, है ना। Don't be plus adjective, don't be girlfriend, girlfriend मत बनो। अब ये उसके लिए विशेषता ऐसी है कि गर्लफ्रेंड मत बनो, गर्लफ्रेंड वाली विशेषता कोई ज़्यादा खास विशेषता नहीं है। तो किसी ने कहा डोंट बी गर्लफ्रेंड, गर्लफ्रेंड मत बनो। डोंट बी बैड, बुरे मत बनो। डोंट बी सैड, दुखी मत रहो। अब देखो दुखी मत बनो बोल दो, चाहे दुखी मत रहो बोल दो, choice is yours, the ball is in your court, सब कुछ आपके हाथ में है, है ना। अभी हम आज देखिए बहुत ही ज़्यादा मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताने वाला हूँ जो आपको बहुत ही ज़्यादा आपका ध्यान इस स्लाइड की तरफ खींचेगी और आपको बहुत अच्छा वो सेंटेंस लगेंगे और आपके जीवन में वो बार बार बोलते होंगे, है ना। और ये भी एक छोटा सा रिवीजन मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए make a habit of, make a habit of और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगेगा। मेक ए हैबिट ऑफ के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगेगा और इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है ये काम करने की आदत डाल दो, इस काम को करने की आदत बनाएं, इस काम को रोजाना करें, इस तरह का जो है इसका भाव रहता है। Make a habit of, make a habit of reading, पढ़ने की आदत बनाओ। Make a habit of playing, खेलने की आदत बनाओ। Make a habit of speaking English, English बोलने की आदत बनाओ। Make a habit of learning English, अंग्रेजी सीखने की आदत बनाओ। Make a habit of coming on time, समय पर आने की आदत बनाओ। Make a habit of watching video daily, make a habit of, देखिए यहाँ ऑफ जो है थोड़ा सा ये किसी कारणवश ये नहीं लग पाया है तो आप थोड़ा ध्यान रखिएगा। Make a habit of of watching video daily, रोजाना वीडियो देखने की आदत बनाइए। Make a habit of running fast, तेज दौड़ने की आदत बनाओ। Make a habit of walking in morning, सुबह में घूमने की आदत बनाओ, ठीक है ना। तो इस तरह से आप make a habit of coming on time, समय पर आने की आदत डाल लो, समय पर आने की आदत बनाइए। अब देखिए आज की जो हमारी क्लास है, सबसे पहले मैं आपसे बात करूंगा कॉमन यूज़ की। कॉमन यूज़ क्या होता है? कॉमन यूज़ एक ऐसी यूज़ है जो हम बहुत ही ज़्यादा सामान्य अपनी बोलचाल में इस्तेमाल करते हैं। यही वो शब्द हैं, यही वो फ्रेज हैं, यही वो सेंटेंस हैं, यही वो Tense हैं जो आपकी स्पीकिंग, जो आपकी बोलचाल को, ये सब चीज़ें आपको English शायद कोर्स में ये सब चीज़ होती तो हैं, लेकिन कोर्स में हमारा इनकी तरफ ध्यान नहीं होता और स्पीकिंग में हम हमारा इन पे जो है मेन फोकस होता है। तो अब आप देखिएगा यहाँ से आपकी जो है English इम्प्रूव होनी शुरू तो पहले दिन से ही हो गई थी, लेकिन आज देखिए आपको इसके मैं कुछ यूज़ बताता हूँ, कॉमन यूज़ हैं।
Have patience. Have patience हम उसे बोलते हैं जो भी लड़का लड़की जो भी व्यक्ति बहुत ज़्यादा बेसब्र रहता है किसी भी चीज़ के लिए। आप सपोज़ कीजिए घर में जो है, सपोज़ कीजिए किसी के घर में जो है एक अच्छे पकवान बने हैं, है ना। पकवान से मेरा मतलब है कोई भी एक अच्छी चीज़ जो बहुत पकवान जो स्पेशल मौक़ों पर बनाई जाती है। सपोज़ कीजिए कि खीर बनी है, घर पे खीर बनी है और घर का एक छोटा बच्चा है कि खीर दो खीर दो, उसकी मम्मी बोलती है कि बेटा गर्म हो रही है लेकिन खीर दो खीर दो, तो उससे उसकी मम्मी बोलती है ऐसी सिचुएशन में हैव पेशेंस। हैव पेशेंस का मतलब है सब्र रखो या थोड़ा धैर्य रखो, थोड़ा रुक जाओ, इस तरह की सेंस में बोला जाता है हैव पेशेंस। हैव पेशेंस का मतलब है सब्र रखो। Don't be impatient, don't be impatient, don't be impatient इसका मतलब क्या है? बेसब्र मत बनो, बेसब्र मत बनो, धैर्य मत खो, बेसब्र मत बनो। तो इस सब के लिए हम बोलेंगे डोंट बी इम्पेशेंट। और हैव पेशेंस का मतलब है सब्र रखिए। देखिए अभी मैं आपसे बताऊंगा, ये भी एन टी ही है बाद में, ये है सी ई क्यू आया है, वो हम एडवांस बैच में हम इसकी चर्चा करेंगे। अभी जैसा बोलता है आप सीधा का सीधा ऐसा ही सीखिए। हैव पेशेंस का मतलब है सब्र रखो, धैर्य रखो। जब भी कोई बेसब्र आदमी या बहुत ज़्यादा उतावला, बहुत ज़्यादा उत्सुक, बहुत ज़्यादा जल्दी मचाने वाला आपको व्यक्ति कोई मिले और किसी भी चीज़ में वो जल्दी कर रहा है तो आप उसे बोल सकते हो have patience. Don't be impatient. आप इसे देखिए, डोंट बी इम्पेशेंट एक क्या है, एडजेक्टिव। किस चीज़ का एडजेक्टिव है? इसका मतलब है अधीर, बेचैन, जो जल्दबाजी करता हो, यानी कि आप उतावले मत बनो, ज़्यादा जल्दबाजी मत करो, ज़्यादा बेसब्र मत बनो। तो इसके लिए क्या यूज़ करते हैं, डोंट बी इम्पेशेंट, ज़्यादा जल्दी मत करो। अब देखिए यहाँ से बड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है। हैव पेशेंस, सब्र रखो। पेशेंस पेस, पे का मतलब होता है भुगतान करना, पे का मतलब होता है भुगतान करना। और आपको भुगतान कोई कब करता है, जब आप उसके लिए कोई कार्य करते हो, जब आप उसका कोई काम करते हो। एक जो काम करने वाला है वो फैक्ट्री में काम करता है तो उसे भुगतान मिलता है उसका, यानी कि भुगतान का मतलब है उसकी मेहनत का जो भी कुछ उसे मिलता है तो वो उसे भुगतान मिलता है। अब देखिए आप यहाँ भुगतान करने का मतलब क्या है, हैव पेशेंस, पेशेंस पेस, इसका मतलब है सब्र रखो, सब्र का फल मीठा होता है। ये देखिए इन्हें बोलते हैं ईडियम्स। ईडियम्स होते हैं मुहावरे। मुहावरों का कभी भी आप हिंदी अर्थ अगर निकालोगे तो ज़िंदगी में सही नहीं निकलने का। मुहावरे सिर्फ जैसे उनकी सेंस के हिसाब से उन्हें जो है इस्तेमाल करा जाता है इंग्लिश में। आप याद रखिएगा, हैव पेशेंस, पेशेंस पेस। लेकिन देखिए आप इसे थोड़ा, लेकिन देखिए लॉजिक से आप इसे लगाएंगे तो आपको अर्थ भी मैच कर जाएगा। हैव पेशेंस, सब्र रखो, पेशेंस पेस, सब्र, सब्र जो है भुगतान करता है। भुगतान किस चीज़ के लिए करता है? आपकी मेहनत, आपके संघर्ष के लिए। आपने सब्र किया तो वो भी एक तरीके से एक मेहनत की बात है, हर कोई सब्र नहीं कर सकता। तो इसलिए क्या है, हैव पेशेंस, पेशेंस पेस, सब्र रखो, सब्र का फल मीठा होता है। सेम ऐसी ये है, work hard, hard work pays, कठिन परिश्रम करो, कठिन परिश्रम आपको भुगतान करेगा, यानी कि कठिन परिश्रम का फल मीठा होता है। ये देखिए सेंस के हिसाब से चलेगी ईडियम्स। ईडियम की ईडियम्स की अलग से भी मैं आपको क्लास प्रोवाइड करने वाला हूँ, क्योंकि ईडियम्स जो है हमारी English speaking का एक वो हिस्सा है जिसे हम किसी भी कारण से नज़रअंदाज नहीं कर सकते, और ये हमारी स्पीकिंग में चार चाँद नहीं पूरी ही स्पीकिंग को चमकदार करने का काम करेगा ईडियम्स, ठीक है ना। ईडियम्स बहुत अच्छे अच्छे होते हैं, अभी हम उनकी बात करेंगे। Crime never pays, crime never pays का आप ध्यान रखिए, बुराई का नतीजा बुरा होता है। क्राइम नेवर पेस यानी कि जो भी अपराध है वो कभी भुगतान नहीं करता, यानी कि बुरे काम का नतीजा कभी अच्छा नहीं होता, या फिर बुरे काम का नतीजा बुरा होता है। इस तरह की सेंस में हम क्राइम नेवर पेस का इस्तेमाल करेंगे। डोंट बी क्रिमिनल, क्रिमिनल होना एक अपराधी, अपराधी मत बनो, अपराधी मत बनो, अपराधी मत बनो, राजा मत बनो, बुरे मत बनो, अच्छे मत बनो, अपराधी मत बनो, बिकॉज क्राइम नेवर पेस। अपराधी मत बनो क्योंकि बुराई, बुरे काम का नतीजा बुरा होता है। अब देखिए बिकॉज जो है, बिकॉज का मतलब होता है क्योंकि, बिकॉज एक कनेक्टर है, बिकॉज का मतलब होता है क्योंकि। देखिए मैं आपको हर वो रास्ता बता दूंगा। देखिए कनेक्ट करने की जो समझ है, आप थोड़े अपने आप भी कनेक्ट करके देखिए। मैं आपको काफ़ी चीज़ें नहीं, हर स्लाइड में, हर क्लास में आपको काफ़ी चीज़ नहीं बताता हूँ, तो आप इन्हें इस्तेमाल करके देखिएगा कि मैं क्या बताता हूँ। जब आप इन्हें कनेक्ट करना सीख जाए सीख जाएंगे ना, तो वाकई में ही आप एक अच्छे स्पीकर बनने की कगार पर होंगे। तो आप इन्हें अपने शब्दों में भी ट्रांसलेट कीजिए, अपने शब्दों में इन्हें बनाइए। और मैं तो एक सिर्फ आपको खाका, एक आधार आपको दे रहा हूँ, आप इन्हें तरह तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक बार फिर हैव पेशेंस, सब्र रखो, डोंट बी इम्पेशेंट, बेसब्र मत बनो। हैव पेशेंस, पेशेंस पेस, सब्र रखो, सब्र का फल मीठा होता है। Work hard, hard work pays, मेहनत करो, मेहनत का फल मीठा होता है। क्राइम नेवर पेस, बुराई काम का नतीजा बुरा होता है। अपराधी मत बनो क्योंकि बुरे काम का नतीजा बुरा होता है, या फिर बुरे काम का कभी भी नतीजा अच्छा नहीं होता है। अब देखिए यहाँ पे बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है, साउंड प्लस फील। आप दिन भर में काफ़ी चीज़ें सुनते होंगे, किसी की बात सुनकर अच्छा लगता होगा, किसी की बात सुनकर बुरा लगता होगा, किसी की बात सुनकर ऐसा लगता होगा यार ये तो पता नहीं क्या बोल रहा है, विश्वास ही नहीं हो रहा। किसी की बात सुनकर अच्छा भी लगता होगा, मजाक भी लगती होगी, हंसते भी आप होंगे। तो देखिए क्या है, English में बोला जाता है, आप, मैंने आपसे कहा कि आप जो है जीवन में एक बहुत ही बड़े आदमी बनोगे, और ये बिल्कुल शाश्वत सत्य है, इसे कोई नहीं बदल सकता। आप वाकई में ही जीवन के एक बहुत बड़े आदमी बनोगे। आपने कहा इट इज साउंड्स गुड, इसका मतलब है यह आवाज़ बहुत अच्छी है, ऐसा नहीं है इसका मतलब। इसका मतलब है सुनकर अच्छा लगा, सुनकर अच्छा लगा, इट इज साउंड्स गुड। अब मैंने कुछ आपसे कहा कि यार वो जो है कल एक्सीडेंट में मारा गया, इट इज साउंड्स बैड, सुनकर बुरा लगा, है ना। मैंने आपसे कहा कि उस लड़की का आईएएस एग्ज़ाम सिविल परीक्षा उसकी क्लियर हो गई। आपने कहा इट इज़ साउंड्स ग्रेट, वाकई में एक महान कार्य उसने किया। मतलब आपको जैसी फीलिंग आपको आएगी आपको बोलना है इट इज़ साउंड्स, और जैसी फीलिंग आपको आएगी। इन शॉर्ट्स, शॉर्ट्स में इसे कैसे बोलते हैं? शॉर्ट्स का मतलब है, देखिए अंग्रेजी में जो है शॉर्ट्स का बहुत ज़्यादा रोल है। English movies, English movies, English song जो हमें समझ नहीं आते वो शॉर्ट्स के कारण नहीं समझ में आते। एडवांस बैच में हम इसकी बहुत लंबी चर्चा करेंगे कि शॉर्ट्स फॉर्म क्या होती हैं, शॉर्ट सेंटेंस क्या हो सकते हैं, हम शॉर्ट्स में कैसे बोल सकते हैं। शॉर्ट्स की कम से कम तीन चार क्लास मैं आपको देने वाला हूँ। शॉर्ट्स किस तरह से English को शॉर्ट बना के बहुत ही ऐसी भाषा कर दी गई है कि दूसरे देशवासियों को इसे समझने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, क्योंकि शॉर्ट चीज़ें जो होती हैं ना, जो उसका शॉर्ट बनाता है उसे तो पता होता है कि मैंने इसे क्या बनाया है, लेकिन नए व्यक्ति को हमेशा वो दिक्कत देती ही है। तो शॉर्ट में हम इसे बोलते हैं साउंड्स गुड, सुनकर अच्छा लगा। आप पूरा मत बोलिए इट इज़ साउंड्स गुड मत बोलिए, आप आप बोलिए sounds good, sounds bad, sounds great, it is sound serious. अगर मैंने आपसे कहा कि वह लड़का आईसीयू में भर्ती है तो आपने कहा इट इज़ साउंड सीरियस, आप सीधा बोलिए साउंड सीरियस, सुनकर मतलब गंभीर आप हुए। किसी की बात आपने सुनी और सुनकर आपको हंसी आई तो साउंड्स फनी, साउंड्स क्या है, यानी कि एक मजाकिया टाइप की फीलिंग है। होलो बोलते हैं, होलो एक तरीके से खोखली चीज़ होती है, जिसकी बातें खोखली हों, जो बहुत लंबी लंबी बातें कर रहा हो, आपको विश्वास ना आ रहा हो। एक लड़का आपसे कहे बाई चांस कि मेरे मामा जी ने जो है चांद पर ज़मीन ली है, तो इट साउंड्स होलो। क्या है, जिस बात पर विश्वास ना हो तो ऐसी बात को क्या बोल सकते हैं, it is sounds hollow. It is sounds crazy, जो थोड़ी सी क्या है पागलपन की बात है, कोई बात के हाथ पैर ही नहीं है, इस तरह की साउंड्स को आप बोल सकते हो साउंड्स क्रेजी, ठीक है ना। तो साउंड्स एक बार और देख लीजिएगा, साउंड्स आप इसे पूरा मत बोलिए, ऐसे बोलिए सुनकर अच्छा लगा साउंड्स गुड, सुनकर बुरा लगा साउंड्स बैड, सुनकर एक बहुत महान ऐसा एक अलग सा कार्य किसी ने किया साउंड्स ग्रेट, कोई गंभीर बात आपने सुनी साउंड सीरियस, कोई मजाक की बात आपने सुनी साउंड फनी, कोई ऐसी बात सुनी जिस पर विश्वास ना हो साउंड्स फॉलो, कोई पागलपन की बात आपने सुनी साउंड्स क्रेजी। तो इस तरह से sounds plus feeling, sounds plus जैसी भी फीलिंग आ रही है वैसी ही फीलिंग आपको बोल देनी है। अब देखिए ये mind your, mind your work plus I N G, mind your देखिए योर का मतलब होता है तुम्हारा, you your yours. अभी हम इसकी भी बात करेंगे, पर्सनल प्रोनाउंस, पोजेसिव प्रोनाउन और ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन, लेकिन अभी आप जो मैं बता रहा हूँ उस पर ध्यान दीजिए। Mend your walking, walking, walking का मतलब है, देखिए mend your, mend your walking, यानी कि जब भी मैंड आप सुनोगे मैंड, मैंड का मतलब होता है सुधारो, सुधार करें। मैंड योर सिटिंग वे, अपने बैठने के तरीके में सुधार कीजिए। मैंड योर सिटिंग पोजीशन, अपने बैठने की स्थिति में सुधार कीजिए। मैंड योर स्पीकिंग, अपने बोलने के तरीके में सुधार कीजिए। मैंड योर स्टैंडिंग, अपने खड़े होने में सुधार करें। मैंड योर वॉकिंग पोस्चर, अपने चलने की, अपने चलने में सुधार कीजिए। आपसे अगर कभी भी कोई बोलता है मैंड योर और उसके बाद वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाएगा, तो आप वो समझ जाइए कि उस चीज़ को सुधारने के लिए वो कह रहा है, उस चीज़ का हमारा तरीका उसे पसंद नहीं है। मैं आपसे कहूँ मैंड योर स्पीकिंग वे, अपने बोलने का तरीका सुधारिए, तो mend your verb plus first, verb की first form plus ING, mend your verb की first form plus ING, mend your verb की first form plus ING, mend your watching video, अपने वीडियो देखने का तरीका सुधारिए। अब कह सकता है कोई, ऐसा भी बोल सकता है, बहुत बड़ी दुनिया है, कोई कुछ भी बोल सकता है। अब देखिए सिंपल सेंटेंस की आज हम बात करेंगे। कल जो है हम आ, तीन Tense के बारह श्रेणी में बढ़ते हैं और उन बारह में से छः हम कॉन्टिन्यूस पढ़ चुके हैं। आज हम तीन Tense पढ़ेंगे और तीन Tense जो ये आपके होने वाले हैं ये हैं सिंपल Tense पे आधारित। प्रेजेंट Tense एक, पास्ट Tense दो, फ्यूचर Tense, ये तीन आज हम पढ़ेंगे और इसके बाद नौ हो जाएंगे, सिर्फ तीन बचेंगे, वो हम सप्ताह के लास्ट में मैं आपको बता दूंगा बचे हुए तीन। तो आप ध्यान दीजिएगा। प्रेजेंट Tense, प्रेजेंट का मतलब होता है वर्तमान, जो चीज़ें चल रही हैं, किसी भी सेंटेंस, किसी भी वाक्य को सुनकर आपको ऐसा लग रहा है कि ये अभी की बात है, ये प्रेजेंट की बात है, ये वर्तमान की बात है, तो आप उसे प्रेजेंट में बनाएंगे। प्रेजेंट इंडेफिनिट भी होता है, कॉन्टिन्यूस होता है, परफेक्ट होता है, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस होता है। प्रेजेंट इंडेफिनिट आज हम पढ़ रहे हैं, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस पढ़ चुके हैं, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस भी हम पढ़ चुके हैं। तो आज आप सबसे पहले एक चीज़ ध्यान रखिएगा, देखिए डू यू वर्ब की first form plus I N G. Present के मैंने आपसे बताया था डू डज क्या है, प्रेजेंट के जो है एक तरीके से प्रेजेंट की पहचान कराते हैं डू डज। डिड जो है पास्ट की कराता है, विल शैल जो है फ्यूचर की कराता है। तो आप थोड़ा यहाँ बहुत ध्यान से देखिएगा, मैं इसे थोड़ा बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो देखने में। आ, ये ज़्यादा बड़ा भी वैसे हो नहीं रहा है, लेकिन फिर भी देखिए हो गया है काफ़ी बड़ा। डू यू वर्ब की first form plus I N G. Do you go, क्या तुम जाते हो। डू यू कम, क्या तुम आते हो। डू यू रीड, क्या तुम पढ़ते हो। डू यू लाफ, क्या तुम हंसते हो। Do you, do you fight, क्या तुम लड़ते हो। डू, डू से पता चला प्रेजेंट का है। यू तुम, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है इसमें, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती ही है इसमें। आपको जवाब कैसे देना है, do you go, I go.
आई गो का मतलब क्या है, मैं जाता हूँ। आपको सिर्फ जब भी प्रेजेंट इंडेफिनिट का कोई भी वाक्य हो, वाक्य जब भी वो आपसे पूछेगा तो वो एक काम करेगा, वर्ब को सब्जेक्ट से पहले ले देगा। सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट है इसका आपका यू, यू से पहले क्या है, डू, डू यू। जब यहाँ डिड यू आएगा तो आप समझ जाना पास्ट का सवाल है, जब यहाँ विल यू आएगा तो आप समझ जाना फ्यूचर का सवाल है। जब भी सब्जेक्ट से पहले वर्ब आती है, चाहे वो हेल्पिंग वर्ब हो चाहे वो मेन वर्ब हो, तो आप समझ जाना वो सवाल पूछ रहा है आपसे, वो प्रश्न आपसे पूछ रहा है। तो आई प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, आई गो मैं जाता हूँ, आई प्ले मैं खेलता हूँ, आई कम मैं आता हूँ। और अगर नेगेटिव में है, मैं आपसे कहूँ do you, do you smoke, क्या तुम धूम्रपान करते हो, आई डू नॉट स्मोक, मैं धूम्रपान नहीं करता हूँ। तो ऐसी सेम इसका है, ये है हमारा पास्ट इंडेफिनिट। देखिए मैंने आपसे बताया था शुरुआत वाले दिन ही कि पास्ट का जो एक तरीके से पास्ट की पहचान अगर किसी से होता है, होती है तो वो है डिड। बस आप एक चीज़ का ध्यान रखिए, सभी कॉन्टिन्यूस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी आएगी। बारह में से छः की तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी आएगी, बचे हमारे छः, उन तीन में से तीन हैं हमारे indefinite, present indefinite, past indefinite और फ्यूचर इंडेफिनिट। प्रेजेंट इंडेफिनिट और फ्यूचर इंडेफिनिट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, और पास्ट इंडेफिनिट में हमारी क्या है, पास्ट इंडेफिनिट में हमारी सेकंड फॉर्म आती है। देखिए अब इसकी डिड से जब भी आपसे सवाल पूछा जाएगा तो आप समझ जाना कि ये पास्ट की बात हो रही है। Did you go, did you go का मतलब है क्या तुम गए थे, क्या तुम जाते थे, है ना। कहने का मतलब है पास्ट का कोई अब अगर वो आपसे सवाल पूछ रहा है तो उसका मतलब है वो डिड से पूछेगा। अब देखिए जब सब्जेक्ट से पहले वर्ब आ जाती है तो आप समझ जाना कि वो प्रश्न है, और जब वर्ब से पहले सब्जेक्ट आ जाता है तो आप समझ लेना उसमें हमें उत्तर देना है। तो आई प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म, देखिए डू की सेकंड फॉर्म डिड है, डिड इसलिए ही तो पास्ट का है। और यहाँ भी क्या आपको करना है, बस यही बच्चों को कंफ्यूजन होता है, पास्ट इंडेफिनिट में आई के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म लगेगी। जैसे did you go, did you go to school, I went to school, या I did not went to school, I did not went to school. Same ऐसी फ्यूचर में है, फ्यूचर में क्या है, will you work, will you go, क्या तुम जाओगे, आई विल गो, मैं जाऊंगा, आई विल नॉट गो, मैं नहीं जाऊंगा। तो ये हमारे क्या है, Tense हैं। अभी देखिएगा थोड़े से हम इसकी एग्जाम्पल की जब बात करेंगे तो आपको क्लैरिटी बहुत ज़्यादा आएगी। सबसे पहले हम देखते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट के example. Present indefinite, present simple भी हम इसे बोलते हैं। आपको सिर्फ क्या करना है, आपको आई वर्ब की first form, I plus I plus verb की फर्स्ट फॉर्म आपको यूज करनी है। प्रेजेंट इंडेफिनिट का पता कैसे चलता है, कोई भी हमारी आदत होती है ना, वो प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही हम उसे बोलते हैं। देखिए आई कह, आई से मैं कहता हूँ, आई गो मैं जाता हूँ, I tell मैं बताता हूँ, I read, मैं पढ़ता हूँ। देखिए रीड की फर्स्ट और सेकंड फॉर्म दोनों क्या होती हैं, सेम ही होती हैं और थर्ड भी सेम ही होती है। बोला जाता है I read read read, read read read, लेकिन स्पेलिंग सेम ही होती है। तो अगर वो आपसे पूछेगा डू यू रीड, तो आपको बोलना है आई रीड, मैं पढ़ता हूँ। अगर वो पूछता है डिड यू रीड, तो आपको बोलना है आई रेड, मैंने पढ़ा। तो मैं पढ़ता हूँ के लिए भी यही आएगा और मैंने पढ़ा यही आएगा। आ, उसके प्रश्न से पता चल जाएगा कि आप उत्तर क्या दे रहे हो। देखिए वो बोलेगा डिड यू रीड, आपने बोला आई रीड, तो वो समझ जाएगा अगर उसने डिड से पूछा है तो आपका भी जवाब पास्ट में ही आया होगा। तो इस तरह से वो समझ जाएगा। आई प्ले, मैं खेलता हूँ। आई टीच, मैं पढ़ाता हूँ। आई स्पीक, मैं बोलता हूँ। I love, मैं प्यार करता हूँ। I do, मैं करता हूँ। आई के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आप लगाओगे तो उसका मतलब होता है मैं जाता हूँ, मैं खाता हूँ, मैं आता हूँ, मैं टीवी देखता हूँ। ये सब क्या है। अब देखिए आई से टू यू, मैं तुमसे कहता हूँ। आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल जाता हूँ। आई रीड दिस बुक, मैं इस किताब को पढ़ता हूँ। मैं तुमसे प्यार करता हूँ। आई थिंक, मैं सोचता हूँ। दैट की, दैट क्या है, कंजक्शन है, ये जोड़ता, ये की की सेंस देता है। You are right, I think, मैं सोचता हूँ। दैट की, यू आर राइट, तुम सही हो। आई मीन टू से, मेरे कहने का मतलब है। आई वॉच वीडियो डेली, मैं रोजाना वीडियो देखता हूँ। ठीक है, तो इस तरह से हम प्रेजेंट सिंपल का क्या है, आई वेंट मैं गया, I read मैंने पढ़ा, आई केम मैं आया, I said मैंने कहा, I told मैं कहता था या मैंने कहा, I asked मैंने पूछा, I taught मैंने पढ़ाया, I did मैंने किया, आई वेंट टू स्कूल मैं स्कूल गया था या मैं स्कूल गया, I read this book मैंने एक किताब पढ़ी। या फिर देखिए अगर वो पूछेगा do you read this book, I read this book, क्या आप ये किताब पढ़ते हो, मैं ये किताब पढ़ता हूँ। Did you read this book, क्या आपने ये किताब पढ़ी थी, आई रेड दिस बुक, मैंने ये किताब पढ़ी थी। आप ध्यान रखना पास्ट इंडेफिनिट में जो है वर्ब की सेकंड फॉर्म का हम प्रयोग करते हैं। आई टुक टी यस्टरडे, मैंने कल चाय पी थी। आई वॉच द मूवी, मैंने एक फिल्म देखी। आई लव समवन, मैं किसी से प्यार करता था। डिड यू वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से क्या है, प्रश्न पूछा जाएगा और आई वर्ब की सेकंड फॉर्म से उत्तर दिया जाएगा, और नेगेटिव उत्तर है तो I did not plus verb की फर्स्ट फॉर्म से भी हम इसे दे सकते हैं। देखिए अभी आपको जितना समझ आ रहा है वो अच्छी बात है, अगर आपको कुछ नहीं भी समझ में आ रहा है तो और भी अच्छी बात है, लेकिन आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा, क्योंकि ये जो गेम है ना, ये English speaking course जो है, आप इसे गेम मानिए और इसमें जो है जो चीज़ आप सीखते हो बहुत अच्छी चीज़ है, और जो चीज़ आपकी छूट जाती है तो आप बिल्कुल भी फिक्र मत कीजिए, क्योंकि इसमें ना रिपीटिशन बहुत जगह आएगी। एक चीज़ कम से कम, कम से कम इस सिलेबस के दौरान सौ बार मैं उस चीज़ को आपसे बता चुका हूँ, क्योंकि इसमें रिपीटेशन बहुत ज़्यादा होने वाली है। अभी मैं आपको एक्सरसाइज भी दिया करूँगा तो बहुत रिपीटेशन होगी। आप सिर्फ आपको देखो कुछ भी अगर समझ में आ रहा है थोड़ा बहुत भी, तो आप थोड़ा बहुत अपने आप मेहनत करके उसे अधिक से अधिक जानने समझने की कोशिश कीजिए। और बाकी अपनी तरफ से मैं जो सबसे बेस्ट आपके लिए हो सकता है वो अपनी तरफ से मैं आपके लिए ट्राई करूँगा। एक चीज़ का बस आप जो जो मैं कह रहा हूँ उसे ध्यान से सुनते चले जाइए। आज आपको पूरी चीज़ नहीं समझ में आ रही हो शायद, लेकिन आप अगर सुनते रहोगे तो इसमें रिपीटिशन इतनी बार होगा, आपको ऑटोमेटिक वो सब चीज़ आ जाएगी जो भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। अब आप ध्यान रखिएगा, देखिए सबसे पहले आप यहाँ ध्यान दीजिएगा, विल यू, इसे थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। देखिए विल यू, सब्जेक्ट से पहले जब भी वर्ब आएगी तो आप समझ जाना वो प्रश्न पूछ रहा है आपसे। विल यू गो, विल आते ही आप समझ जाना फ्यूचर का है, विल यू फ्यूचर का है, डिड यू पास्ट का है, डू यू प्रेजेंट का है। विल यू गो, क्या तुम जाओगे? आई विल गो, मैं जाऊंगा। आई विल नॉट गो, मैं नहीं जाऊंगा। देखिए अगर आप थोड़ा भी Tense से परिचित हो तो आपको ये समझ आ ही रहे होंगे। अगर फिर भी कोई दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, मैं इसकी पूरी एक क्लास Tense के ऊपर आधारित मैं पूरी पूरी एक क्लास अलग डाल दूंगा ताकि आपको बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। देखिए आई विल गो, मैं जाऊंगा, आई विल रीड, मैं पढ़ूंगा, आई विल कम, मैं आऊँगा, आई विल स्पीक, मैं बोलूँगा, आई विल लर्न, मैं सीख लूँगा, आई विल विन, मैं जीतूंगा, आई विल वॉच, मैं देखूंगा, आई विल स्पीक English, मैं English बोलूँगा, I will go to Delhi, मैं दिल्ली जाऊँगा, I will watch a movie, मैं फिल्म देखूंगा, आई विल किल यू, मैं तुम्हें मार दूंगा। अब आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, हमें वैसे बताया जाता है कि विल और शैल, आई और वी के साथ शैल का प्रयोग करते हैं और बाकी सबके साथ विल का प्रयोग करते हैं। इसमें कोई ज़्यादा बड़ा अंतर नहीं है विल शैल में। और अब तो देखो विल ही चल रहा है, जो लेटेस्ट जो English है हमारी उसमें विल ही चल रहा है। फिर भी देखिए मैं आपको एक इसमें डिफरेंस बता देता हूँ कि डिफरेंस क्या है। आई के साथ में शैल लगाता, आई शैल गो, मैं जाऊँगा, आई विल गो, मैं ज़रूर जाऊँगा, है ना। देखिए मैं आपसे बताऊँ, थोड़ी ही सेंस परिवर्तन करने के लिए, जैसे कि मान लीजिए आई शैल किल यू, मैं तुम्हें मार दूंगा, आई विल किल यू, मैं तुम्हें पक्का मार दूंगा, मैं तुम्हें ज़रूर मार दूंगा। अभी देखिए धीरे धीरे हम इन्हें समझेंगे विल शैल का। मैं आपको पूरा जो है ना पर्टिकुलर आपका जो सभी डाउट है विल शैल को लेकर, मैं उसे मॉडल्स की हमारी क्लास होगी उसमें मैं आपको विल शैल बता दूंगा पूरी तरह से। लेकिन जितना मैं अभी आपसे बता रहा हूँ अभी आप इतना समझिए और आई होप कि आपको ये समझ आ रहा होगा। अब देखिए यहाँ पे जो है हमारी, ये है हमारे यूज़ ऑफ वर्ब। वर्ब की कुछ डिफरेंट यूज़ जो बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं और ये बहुत बेसिक एक चीज़ है। इसके बाद आप आज आपको जब भी आप इन्हें पढ़ोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि ये क्या है। देखिए verb plus I N G, verb जो है किसी भी सब्जेक्ट के बारे में जो भी कुछ कहती है वो वर्ब ही कहती है। अब आप एक चीज़ पे ध्यान दीजिए कि वर्ब प्लस आई एन जी, वॉश का मतलब होता है धोना, वॉशिंग का मतलब होता है धुलाई। जब हम उस वर्ब का काम बनाते हैं ना, यानी कि उसका पूरा रूप, एक तरीके से नाउन भी हम उसे बोल सकते हैं। किसी वर्ब को जब हम नाउन बनाते हैं तो आईएनजी से भी वो नाउन भी बन जाता है और वो काम भी बन जाता है। फाइट माने लड़ना, लड़ाई करना। फाइटिंग, फाइटिंग का मतलब लड़ाई है ना, मारपीट। तो ऐसे शब्दों के लिए वर्ब की first form plus ING. Work का मतलब होता है काम करना, है ना, वर्किंग, वर्किंग का मतलब है काम। रीड का मतलब होता है पढ़ना, रीडिंग का मतलब क्या होता है पढ़ाई। आपके पिताजी, माताजी या आपके पेरेंट्स या आपके रिलेटिव आपसे पूछते होंगे कि क्या आपने पढ़ाई की, तो उस तरह की सेंस में पढ़ने को क्या, पढ़ाई। अर्निंग, आपने ऐसे सुना होगा कि कमाई क्या है आपकी, अर्निंग है ना, वर्क की अर्न माने कमाना और अर्निंग माने कमाई। अब देखिए, आई होप ये आपको समझ आया होगा। कहने का मतलब है, देखिए अगर आपको नहीं भी समझ आया, लेकिन जब आपसे कोई बोलेगा वॉशिंग, तो आप समझोगे कि भाई धोना के लिए तो वॉश का प्रयोग करते हैं। I will wash, I will wash with you, मैं तुम्हारे साथ, I will wash with you, मैं तुम्हारे साथ धोऊंगा, ठीक है ना। जैसे कि मान लीजिए कपड़ों की बात हो रही है, मैं तुम्हारे साथ धोऊंगा, मैं तुम्हारे साथ धुलाई करूंगा, I will washing with you, मैं तुम्हारे साथ धुलाई करूंगा, है ना। तो वर्ब की first form plus I N G से क्या होता है, वो काम बन जाता है। वॉश माने धोना और वॉशिंग माने धुलाई, फाइट माने लड़ना और फाइटिंग माने लड़ाई या फिर मारपीट। वर्क माने काम, वर्किंग माने काम, वर्क माने काम करना और वर्किंग माने काम, रीड माने पढ़ना, रीडिंग माने पढ़ाई और अर्न माने कमाना, अर्निंग माने कमाई। अब देखिए किसी वर्ब में जब ई आर लग जाता है तो उस वर्ब का जो, उस वर्ब का जो काम होता है ना, वो उस काम को करने वाला बन जाता है। देखिए रीड का मतलब होता है पढ़ने वाला, रीडर, सॉरी रीड का मतलब होता है पढ़ना, रीडर का मतलब होता है पढ़ने वाला। प्ले का मतलब होता है खेलना, प्लेयर का मतलब होता है खेलने वाला। स्पीक का मतलब होता है बोलना, स्पीकर होता है बोलने वाला। डू का मतलब होता है करना, डूअर होता है करने वाला, करता। स्मोक का मतलब होता है धूम्रपान करना, स्मोकर का मतलब होता है धूम्रपान करने वाला। न्यूज़ वेंडर, जो भी ये जगह जगह जाकर सामान बेचते हैं उसके आगे वेंडर लग जाता है। जैसे आइसक्रीम वेंडर जो आइसक्रीम जगह जगह जाकर बेचता है, और जैसे कि वेजिटेबल वेंडर जो सब्जियां जगह जगह जाकर बेचता है। न्यूज़ वेंडर जो जगह जगह जाकर अखबार बांटता है। तो ये क्या हुआ, वेंडर का मतलब होता है बांटने वाला, बेचने वाला, जो जगह जगह जाकर सामान को बेचता है। तो आप आई होप ये आपको समझ आया होगा। रीड माने पढ़ना, रीडर माने पढ़ने वाला। इसी से बना स्पीकर, स्पीक माने बोलना, स्पीकर माने बोलने वाला, स्पीक माने बोलना, स्पीकर माने बोलने वाला, प्ले माने खेलना और प्लेयर माने खेलने वाला। तो उस काम को करने वाला बन जाता है जब वर्ब में हम ई आर लगा देते हैं। और ये देखिए क्या है, ये एक स्पेशल कुछ वर्ड है आपके लिए जो आप समझ जाओगे। स्पीकिंग शाय, स्पीकिंग शाय का, शाय का मतलब होता है शर्माना। अगर का, किसी काम को कोई करने में शर्माता है तो आप उसे वर्ब की फर्स्ट वर्ब की आईएनजी फॉर्म में शाय लगा दीजिए उसके साथ, और आप इसे ऐसे बोल सकते हैं, शी इज़ स्पीकिंग शाय, वह बोलने में शर्माती है। She is speaking shy, speaking shy का मतलब होता है बोलने में शर्म, सिंगिंग शाय गाने में शर्म, डांसिंग शाय डांस करने में शर्म, वर्किंग शाय काम करने में शर्म, वर्क शाय काम, काम चोर। तो ये सब क्या है, आप इन सब का ध्यान रखिएगा। स्पीकिंग शाय काम करने में शर्माना, काम करने की में शर्माना, वर्किंग शाय, डांसिंग शाय नाचने में शर्माना, सिंगिंग शाय गाने में शर्माना, स्पीकिंग शाय बोलने में शर्माना। तो यही आज की हमारी क्लास थी। और मैं जाते समय आपसे एक चीज़ कहूँगा, रिवीजन इज़ द की। मैं आपको बहुत मेहनत से पढ़ा रहा हूँ और मैं ऐसी कोशिश करता हूँ कि आपको बहुत कुछ नया मिले और आपके पास घर पे करने के लिए भी काफ़ी काम होता है। आप इसे तरह तरह से जोड़ के देखिएगा और आप अगर वाकई में ही एक काम कर लोगे तो आपकी जो स्पीकिंग में है वो बहुत ही ज़्यादा एक बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। आप थोड़ा लिखने की आदत डाल लीजिएगा, आप 10 या 15 लाइन लिखें और जो भी मैं आपको पढ़ाता हूँ उसी क्लास पे आधारित लिखें, उन्हीं शब्दों को यूज़ करके लिखें, उन्हीं वाक्यों को इस्तेमाल करके लिखिए और आपकी स्पीकिंग में जो है बहुत ही ज़्यादा चार चाँद लग जाएँगे। और मैं भी आपके लिए एक चीज़ सोच रहा हूँ। एक तो देखिए, आज तक ऐसा हुआ नहीं होगा किसी भी स्पीकिंग इंस्टीट्यूट में। मैं अपने ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में भी ये करता था, मैं बच्चों को स्पीकिंग पार्टनर प्रोवाइड करता था वहाँ भी। और मैं सोच रहा हूँ ऑनलाइन में हालांकि ये थोड़ा डिफ़िकल्ट है करना, लेकिन मैं इस पर पूरा जो है मैं इस पर काम कर रहा हूँ कि किस तरह से मैं आपको स्पीकिंग पार्टनर प्रोवाइड करूँ। और मैं जो है अब एक दो दिन बाद से आपके लिए एक नोट दिया करूँगा जो क्लास पर आधारित रहा करेगा और आपसे मैं यहीं पढ़ाया करूँगा। फिर आपकी देखिए रीडिंग हैबिट कितनी ज़्यादा इंप्रूव होती है। स्पीकिंग हैबिट के लिए अब जो है हम एडवांस बैच में लाइव क्लासेस करेंगे और मैं आपसे लाइव इंटरेक्ट करूँगा। और शायद इसके बाद मैं काफ़ी कुछ सोच रहा हूँ, वो टाइम के अनुसार ही मैं आपसे बताऊँगा। अभी के लिए मैं आपसे इतना ही कहूँगा कि try to speak at least 1 minute. आप कम से कम 1 मिनट ही इंग्लिश बोलने का नियम बना लीजिए। Make a habit of speaking at least 1 minute. कम से कम 1 मिनट बोलने का आप नियम बना लीजिए। और जितने भी रूल आज आपने नए सीखे हैं उन पर प्रत्येक पर 10 सेंटेंस आप बना के सीख-, सीखेगा। और प्लीज़ अभी व्याकरण के बारे में मत सोचिएगा, एक समय आएगा जब हम सोचेंगे, लेकिन आज वो समय नहीं है। और आई कैन डू, मैं कर सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ कहने की ताकत हमारे मैं नहीं कर सकता हूँ कि कहने की ताकत को हमेशा के लिए नष्ट कर देती है और हमारी सकारात्मकता ही हमें विजय पथ की ओर ले जाती है। तो आप बी पॉजिटिव, सकारात्मक रहिए। और आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thanks for watching my videos and if you like please subscribe, share, like and all, जो भी प्रक्रियाएं होती हैं, है ना, you know better than me. और आज के लिए सिर्फ इतना ही। It was a class for today, rest of the thing we will discuss tomorrow. Bye bye, जय हिंद।